दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ CPU के बैक पैनल के बारे में। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे जो अलग अलग कनेक्शंस लगते हैं, यहाँ पे वीजीए लगता है, यहाँ पे पावर केबल लगता है तो ये जो कनेक्शंस होते हैं, बहुत सारे लोगों को पता नहीं होता है कि इसे कैसे अटैच और डिटैच करते हैं। तो यही मैं आपको प्रैक्टिकली आज के वीडियो में करके दिखाने वाला हूँ, प्रैक्टिकली अटैच करके बताने वाला हूँ। अब इसकी ज़रूरत क्यों होती है? जब आप नया कंप्यूटर खरीदते हो तो आपको ये पता होना चाहिए कि भाई कंप्यूटर के कनेक्शंस कैसे लगते हैं। चलो नया कंप्यूटर तो छोड़ दो, क्योंकि नया कंप्यूटर तो इंस्टॉल करने के लिए आपके घर पर हार्डवेयर इंजीनियर आ जाता है। लेकिन अगर आप अपने घर में साफ सफाई कर रहे हो तो उस टाइम पे आपको कंप्यूटर को डिटैच करना पड़ता है, कंप्यूटर का CPU निकाल के रखना पड़ता है। तो ऐसे समय में आपको पता होना चाहिए कि भाई ये वीजीए केबल कैसे निकालते हैं, कैसे लगाते हैं, लैन केबल कैसे निकालते हैं, कैसे लगाते हैं। तो ये प्रैक्टिकली एक बेसिक चीज़ों का वीडियो होने वाला है जो कि कनेक्शंस को अटैच और डिटैच करके मैं प्रैक्टिकली दिखाने वाला हूँ। तो अगर आपको नहीं पता है तो ही देखिए, पता है तो स्किप कीजिए, सीधी बात, नो बकवास। मैं सतीश, complete technology channel में आप सबका स्वागत करता हूँ। चलिए ये वीडियो शुरू करते हैं खास। तो जैसे कि दोस्तों मैंने इंट्रो पार्ट में आपसे कहा कि हम सीखने वाले हैं CPU के बैक पैनल के कनेक्शंस। तो चलिए प्रैक्टिकली सबसे पहले मैं आपको दिखाने वाला हूं यहाँ पे पावर केबल। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको दिखा रहा हूं यहाँ पे पावर केबल, और ये पावर केबल हमारे कंप्यूटर में पावर देने का काम करती है, यानी कि हम इसे डायरेक्टली एसी से कनेक्ट करते हैं और ये हमारे कंप्यूटर में यानी CPU में कैसे कनेक्ट होगा ये मैं आपको बताने वाला हूँ। ध्यान से अगर देखोगे इस पावर केबल के ऊपर तो आपको तीन होल नजर आते हैं। ओके, तो ये तीन होल्स आपको रिस्पेक्टिवली तीन पिन्स में लगाने हैं, जैसे कि ये CPU के ऊपर जो ए सी टू थर्टी वोल्ट का कनेक्टर आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपको पावर केबल अटैच करनी है। कैसे अटैच करनी है मैं यहाँ पे अटैच करके आपको दिखा रहा हूँ। इस तरह से ये पावर केबल यहाँ पे लगती है। बहुत ही सिंपल प्रोसेस है, आपको दिखाई दे रहा है ये पावर केबल यहाँ पे मैंने अटैच कर दी है। इसे डिटैच अगर करना है तो बस सिंपली आपको इसमें से इसे खींच लेना है। और इसके बाद यहाँ पे नीचे आपको दो स्लॉट्स दिखाई दे रहे हैं, एक है पर्पल कलर का और एक है ग्रीन कलर का। पर्पल कलर में यहाँ पे हम कीबोर्ड पी एस टू वाला लगाएंगे और ग्रीन कलर में यहाँ पे आपको लगाना है माउस पी एस टू वाला। अब ये पी एस टू कीबोर्ड और माउस कैसे रहते हैं इसकी एक इमेज मैं आपको दिखा रहा हूँ, क्योंकि मेरे पास तो अभी ये अवेलेबल नहीं है और ये थोड़ी सी पुरानी Technology हो चुकी है, आजकल कोई पी एस टू वाला यूज़ नहीं करते दोस्तों। और इसे अटैच और डिटैच करना थोड़ा सा मुश्किल था क्योंकि इसके अंदर छोटी छोटी नीडल्स के साइज़ की पिन्स रहती थी और वो पिन्स अगर टेढ़ी हो गई तो भाई आपको कीबोर्ड वहाँ पे फेंकना पड़ता था, <laughs> मतलब टेढ़ी या टूट गई तो टेढ़ी हो गई तो हम सीधा कर सकते हैं वैसे, लेकिन ये थोड़ा सा डिफिकल्ट था इन पिन्स को लगाने के लिए। तो इसके रिप्लेसमेंट में अभी आ चुका है यूएसबी कीबोर्ड और माउस, जो आगे दिखाऊंगा। फिलहाल हम नीचे नेक्स्ट पिन की तरफ बढ़ते हैं जो कि आपको दिखाई दे रहा है, ये है VGA video graphic adapter pin. यहाँ पे मॉनिटर की वायर लगती है जो कुछ इस तरह से लगती है, जो कि आपको स्क्रीन के ऊपर दिखाई दे रहा है। इस तरह से आप इसे लगाएंगे। इसे लगाते समय साइड में दो स्क्रू रहते हैं, याद रखिए, और इसे खोलते समय भी इन स्क्रू को आपको लूज करना होगा। और ये 15 पिन वीजीए आउटपुट रहता है, यानी कि यहाँ से आपके मॉनिटर के लिए एक आउटपुट जाता है, जिससे आपके मॉनिटर के ऊपर आप स्क्रीन देख पाते हो इस आउटपुट की मदद से दोस्तों। और ये वीजीए भी आजकल रिप्लेस हो चुका है एचडीएमआई में। एचडीएमआई पिन कैसे रहती है मैं आपको दिखाता हूँ। तो एचडीएमआई की पिन आपको दिखाई दे रही है कुछ इस तरह से रहती है, हाई डेफिनेशन मीडिया इंटरफेस। अब मैं आपको दिखाता हूं कि ये कहां पे कंप्यूटर पे अटैच की जाती है। मैं आपको यहाँ पे स्क्रीन के ऊपर दिखा रहा हूं। यहाँ पे मेरे कंप्यूटर में ग्राफिक कार्ड लगा हुआ है, तो यहाँ पे एचडीएमआई पोर्ट आपको दिखाई दे रहा है, याद रखिए, और इसी में ये पिन लगती है। और HDMI आपको हाई डेफिनेशन मीडिया इंटरफेस, यानी कि आपके कंप्यूटर पे एक हाई डेफिनेशन वाला इंटरफेस आपको दिखने मिलता है। अगर आप वीजीए इस्तेमाल करते हो, यहाँ पे वीजीए आपको ऊपर दिखाई दे रहा है, अगर आप ये लगाते हो तो इतना अच्छा क्वालिटी या क्लियरिटी आपको नहीं मिलता है जो कि HDMI में आपको मिलता है। और ये नई Technology है, तो कंप्यूटर खरीदते समय आप ध्यान रखिए कि आपके कंप्यूटर में भी HDMI पोर्ट होना चाहिए। बेसिकली ये ग्राफिक कार्ड पे HDMI पोर्ट है, क्योंकि मैंने ग्राफिक कार्ड अलग से लगाया, लेकिन आजकल नए कंप्यूटर के मदरबोर्ड के ऊपर, यानी कि यहाँ पे USB के बाजू में ही आपको HDMI मिल सकता है, मिल जाएगा। अगर आपने डिमांड की कि भाई मुझे HDMI वाला ही मदरबोर्ड लेना है जिसमें वो सपोर्ट करता है HDMI, तो ऐसा ही दीजिए। तो मैं आपको ये केबल अभी अटैच करके दिखाता हूँ। ये बिल्कुल USB की तरह केबल रहती है, वैसे ये लगाते हैं हम, दिखाता हूँ मैं आपको कैसे लगाना है इसको। तो यहाँ पे एक केबल के दोनों एंड सेम रहते हैं, कौन सा एंड कहाँ पे भी आप लगा सकते हैं। मैं आपको ये एंड डायरेक्टली यहाँ पे CPU में लगा के दिखाता हूँ, दूसरा एंड आप लगाएंगे आपके मॉनिटर के ऊपर। तो यहाँ पे ये CPU में लग चुका है, आप देख सकते हैं इस तरह से। और निकालना बस खींचना इसे। लगाते समय याद रखिए कि ये उल्टा नहीं लग सकता, कभी भी याद रखिए। ये जो पिन है ये प्रॉपरली एक शेप उसका दिया रहता है कि एक साइड से लगेगा, आप उल्टा लगाने की कोशिश करेंगे तो ये नहीं लगेगा, और ज़बरदस्ती करेंगे तो भाई कुछ ना कुछ टूट जाएगा, ज़बरदस्ती मत कीजिए। उसके बाद हम तीसरे पोर्ट की तरफ बढ़ने वाले हैं, जहां पे हम अपना स्कैनर, हमारा पेन ड्राइव, हमारा प्रिंटर, सारी चीज़ें आजकल जो USB से कनेक्टेड होती है वो यहाँ पे लगाई जाती है USB पोर्ट के अंदर। USB यूनिवर्सल सीरियल बस, याद रखिए कि USB यूनिवर्सल सीरियल बस बहुत काम की पोर्ट है और इसे कैसे अटैच करते हैं मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये USB, इसे अटैच करना तो बहुत सिंपल है, मुझे वैसे भी दिखाने की ज़रूरत नहीं, फिर भी अपने वीडियो में जैसे मैंने बोला हर एक चीज़ को मैं बताऊंगा। तो यहाँ पे मैं अटैच करके इसे दिखाता हूँ। यहाँ पे ये मैं अटैच कर रहा हूँ और ये अटैच हो चुके हैं, दिखाई दे रहा है। और इसे निकालना बहुत सिंपल है। ऐसे फ्रंट साइड में भी USB रहता है, बैक साइड में भी USB रहता है कंप्यूटर के, तो आप कहीं पे भी चारों में से कहीं पे भी कौन सी भी पिन कहीं पे भी लगा सकते हैं, पेन ड्राइव कहीं पे भी लगा सकते हैं, जो पिन्स खाली है उसमें लगा दो, बस दैट्स इट. इतना ही USB के बारे में बताऊंगा। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। USB के बाद मैं नीचे आ रहा हूँ इस वाले पोर्ट के ऊपर, जहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे कुछ अजीब सा पोर्ट है और ये पोर्ट में हम लगाते हैं अपनी लैन केबल। याद रखिए नेटवर्क पोर्ट है, याद रखिए इसके अंदर जो कार्ड है मदरबोर्ड के ऊपर इसे नेटवर्क इंटरफेस कार्ड बोलते हैं। और ये जो केबल आपको दिखाई दे रही है ये R J forty five connector है बेसिकली, और ये केबल हम लोग लगाएंगे हमारे इस लैन कार्ड में, जिसके थ्रू हमारे कंप्यूटर में इंटरनेट कनेक्टेड होता है। इंटरनेट कनेक्ट करने के लिए हमें इसकी ज़रूरत होती है दोस्तों। इसके अलावा अगर आपके पास वाईफाई डोंगल है तो वो भी लगा के आप इंटरनेट कनेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल तो केबल के जरिए मैं कनेक्ट कर रहा हूँ। एक एंड केबल का मैं यहाँ पे लगाऊंगा, दूसरा एंड मैं मेरे वाईफाई राउटर में लगाऊंगा और फिर ये इंटरनेट यहाँ पे कनेक्ट हो जाएगा। जब भी आपने इसे निकालना चाहोगे तो यहाँ पे आप गौर करोगे कि यहाँ पे एक छोटी सी पिन आपको नजर आ रही है, इस पिन को आपको प्रेस करना होगा और फिर खींचना होगा। याद रखिए लगाते समय आपको ऐसा कुछ करना नहीं है इस पिन के साथ, लेकिन निकालते समय आपको ये पिन प्रेस करनी है जो कि यहाँ पे साइड में दिख रहा है आपको एक नॉच है, उसे आपको प्रेस करना है, उसके बाद पीछे खींचना है, वो निकल जाएगा। ये आसान है लगाना और निकालना, लेकिन इंटरनेट अगर लगाना है तो भाई ये केबल तो चाहिए चाहिए, दैट्स इट.
उसके बाद नेक्स्ट कनेक्शन आ रहा है यहाँ पे ऑडियो का। ऑडियो जैक आपको दिखाई दे रहा है। सबसे पहला जो जैक दिखाई दे रहा है यहाँ पे पिंक कलर का, वो है माइक के लिए। दूसरा यहाँ पे दिखाई दे रहा है ग्रीन कलर का, मतलब एग्जैक्ट ग्रीन नहीं है लेकिन वहाँ पे लाइट ग्रीन जो दिखाई दे रहा है आपको, उसमें आप ऑडियो आउटपुट पिन इंसर्ट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, ये पिन है मेरी, राइट, 3.5 mm वाली पिन और 3.5 mm ऑडियो जैक, और यहाँ पे मैं इसे इंसर्ट कर रहा हूँ, आप देख पाएंगे। इसके बाद आप म्यूज़िक सुन सकते हैं जो भी है, राइट, यहाँ पे आप उसकी पिन लगा सकते हैं म्यूज़िक सुनने वगैरह के लिए। और तीसरा पिन जो है वो एम्पलीफायर वहाँ पे कनेक्ट आप कर सकते हैं। तो ये है ऑडियो की सिंपल सी इंफॉर्मेशन, ऑडियो जैक के बारे में मैंने बताया। और नीचे आपको जो दिखाई दे रहा है DVI, digital video interface, right, इसके लिए यहाँ पे है जो कि आप अलग-अलग आपके प्रोजेक्टर्स वगैरह कनेक्ट कर सकते हैं। प्रोजेक्टर इसके ज़रिए भी कनेक्ट होते हैं और प्रोजेक्टर के लिए आजकल HDMI केबल भी यूज़ की जाती है। HDMI केबल तो मैंने आपको पहले ही बताया, जिससे आप मॉनिटर के ऊपर हाई रेजोल्यूशन वाला डिस्प्ले देख सकते हैं। और यहाँ पे ग्राफिक कार्ड में VGA भी दिया गया है, तो VGA तभी अटैच कीजिए जब आपके पास HDMI monitor available नहीं है। HDMI सपोर्ट नहीं करा आपका मॉनिटर तो you can use VGA, but अगर है HDMI मॉनिटर तो गो फॉर इट. तो इतने सारे कनेक्शंस मैंने आपको दिखाए और साथ ही में मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पे प्लस प्लस नीचे जो दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आप एक्स्ट्रा कोई भी कार्ड अगर लगाते हैं मदरबोर्ड के ऊपर तो उसके कनेक्शंस यहाँ पे आपको आउटपुट मिलेंगे। बहुत सारे लोगों का डाउट रहता है कि भाई ये क्यों दिया गया है, तो यहाँ पे ये जो फ्लेक्सिबिलिटी रहती है कैबिनेट के अंदर कि भाई इसके अंदर अगर आप अंदर कार्ड लगाते हो आप, तो यहाँ पे ये जो कैबिनेट का पार्ट है ना, उसे पर्टिकुलर पार्ट को रिमूव करके आप यहाँ पे पिन्स उसकी शो कर सकते हैं। जैसे आपके कंप्यूटर में लैन कार्ड नहीं चल रहा है, लैन कार्ड यानी कि network interface card, N N I C card ख़राब हो गया है, तो आप नया कार्ड यहाँ पे लगा के उसका आउटपुट यहाँ पे ग्राफिक कार्ड के नीचे से ले सकते हैं। तो ये पूरा बैक पैनल है हमारा, जिसमें मैंने आपको अलग-अलग कनेक्शंस बताए, पूरी डिटेल में जानकारी मैंने दी। मुझे पता है कि ये बहुत ही बेसिक जानकारी, लेकिन ये उनके लिए बहुत ज़रूरी है जो पहली बार कंप्यूटर को हाथ लगाते हैं। सही है ना? तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए। मैं मिलूंगा कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye.